parvat pradesh me pavas कविता का नाम है parvat pradesh me pavas। इस कविता से संबंधित जो कवि हैं उनका जीवन परिचय हम पिछले भाग में पढ़ चुके हैं। यहाँ पर अब हम कविता को पंक्ति दर पंक्ति उसके अर्थ के साथ समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे जो कविता का शीर्षक है वो है parvat pradesh me pavas। पावस का मतलब होता है वर्षा ऋतु और पर्वत प्रदेश यानी कि पर्वतीय इलाका यानी पहाड़ी इलाका। तो इस तरीके से हमें शीर्षक तो समझ में आ गया कि यहाँ पे पर्वत प्रदेश की बात हो रही है और साथ ही वर्षा ऋतु की बात हो रही है। अब वर्षा ऋतु में पर्वतीय क्षेत्रों में क्या-क्या नज़ारे देखने को मिलते हैं, यहाँ पर कवि हमें बता रहे हैं। पावस ऋतु थी पर्वत प्रदेश, पल पल परिवर्तित प्रकृति वेश। पावस ऋतु थी यानी वर्षा ऋतु थी और पर्वत प्रदेश था, पल पल परिवर्तित प्रकृति वेश। वेश यानी कि वेशभूषा, आप जैसे वेशभूषा बोलते हैं तो आप जो है उसका जो रूप रंग है वो सब परिवर्तित होता हुआ दिखेगा। तो अब इन दो पंक्तियों में कवि बोल रहे हैं कि पावस ऋतु थी यानी वर्षा ऋतु का समय था और पर्वत प्रदेश था और पर्वतीय क्षेत्र था और वर्षा ऋतु के प्रभाव से पर्वतीय प्रदेश ऐसा प्रभावित होता है कि वो पल पल यानी हर क्षण और हर कण परिवर्तित बदला हुआ सा प्रतीत होता रहता है। और प्रकृति का जो परिवेश है, प्राकृतिक परिवेश जो है यानी जो उसकी आप कह सकते हैं जो उसका रूप आकार रंग जो है वो सब बदला हुआ सा दिखता है। कभी बारिश होती है और कभी धूप निकलती है, तो इसलिए पल पल वो परिवर्तित होता हुआ हमें दिखाई देता है। फिर से दोहराते हैं, इन पंक्तियों को समझते हैं। पावस ऋतु थी, वर्षा ऋतु थी और पर्वतीय प्रदेश था, पल पल वो परिवर्तित होता था, प्रकृति का वेश बदलता रहता था। तो साधारण सी बात है कि वर्षा ऋतु थी, पर्वतीय प्रदेश था और वर्षा होने की वजह से पल पल हर क्षण हर क्षण और हर कण जो है वो परिवर्तित हो रहा था, बदल रहा था और प्रकृति का वेश जो है वो बदले जा रहा था। मेखलाकार पर्वत अपार, अपने सहस्र दृग सुमन फाड़, अवलोक रहा है बार बार नीचे जल में निज महाकार। अब यहाँ पर कवि बता रहे हैं कि मेखलाकार, मेखलाकार यानी कि कि टेढ़ा मेढ़ा, मेखलाकार पर्वत अपार, पर्वत अपार यानी कई, बहुत सारे, असीमित पर्वत जो हैं वो मेखलाकार के हैं, यानी कि टेढ़े मेढ़े जो पर्वत हैं अपने सहस्र, सहस्र का मतलब होता है हजारों, दृग का मतलब होता है आंख, सुमन का मतलब होता है फूल, फाड़ मतलब कि अब इसका इससे मतलब जुड़ा है। तो जो मेखलाकार पर्वत है, अपार मेखलाकार टेढ़े मेढ़े जो पर्वत है, वो अपने हजारों सुमन रूपी फूल रूपी आंखों को फाड़ फाड़ कर देख रहे हैं, अवलोक रहा है बार बार, अवलोक यानी देख रहा है बार बार, नीचे जल में निज महाकार, यानी पहाड़ है और फिर नीचे पानी है। अब ये बड़े बड़े पहाड़ हैं, टेढ़े मेढ़े पहाड़ हैं, ये आप देखेंगे साथ में ताल होता है, उसमें पर्वतों की जो परछाई नजर आती है इसमें, तो इसमें जो है पहाड़ अपनी बड़ी बड़ी आंखों से इसमें झांक रहा है अपने विशाल आकार को, निज यानी अपने स्वयं को, स्वयं के महा आकार, महाकार मतलब महा आकार यानी विशाल आकार को अपने निहार रहा है इसमें। तो कवि अब इस पंक, इन पंक्तियों में क्या कह रहे हैं कि टेढ़े मेढ़े अपार पर्वत जो है अपने सहस्र हजारों सुमन रूपी फूल रूपी बड़ी बड़ी आंखों को फाड़ कर अवलोक रहे हैं बार बार, यानी अपनी आंखों को बड़ा कर करके सुमन रूपी जो फूल रूपी बड़ी बड़ी आंखें हैं पहाड़ों की, वो उसमें बार बार देख रहे हैं। कहाँ? नीचे जल में खुद स्वयं के ही महा आकार को, विशाल आकार को। तो पर्वत जो है इस पानी में अपने आप को स्वयं को ही अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके देख रहे हैं, जैसे हम अपने आप को खुद को बहुत सुंदर महसूस कर रहे हैं, शीशे में बार बार आंखें फाड़ फाड़ के अपनी देखे जा रहे हैं, वैसे ही पर्वत जो है यहाँ पर कर रहे हैं। तो इस तरीके से क्या हुआ यहाँ पर अर्थ कि जो पर्वत है वर्षा ऋतु में पर्वतीय जो प्रदेश है पल पल परिवर्तित हो रहा है, अपना वेश बदल रहा है। तो जो अपार पर्वत श्रेणी है, श्रृंखला है, जो टेढ़े मेढ़े पर्वत है अपार, वो अपनी सहस्र दृग सुमन को फाड़ के देख रहे हैं बार बार, अपनी बड़ी बड़ी फूल रूपी आंखों को फाड़ कर यानी कि बड़ी करके, अपनी आंखों को बड़ी कर करके हजारों बार देख रहा है बार बार नीचे जल में स्वयं का महाआकार यानी कि विशाल आकार, जिसके चरणों में पला ताल दर्पण सा फैला है विशाल। जिसके चरणों में पला ताल यानी कि अब ये पहाड़ है, यहाँ पहाड़ के यहाँ पर अब जल है, तो ये इसके नीचे तल पर ही जुड़ा हुआ है ये पानी, तो ये इसके चरणों में हुआ। तो जिसके चरणों में पला ताल, अब ये ताल जो है पहाड़ों के चरणों में है, तो जिसके चरणों में पला हुआ है ताल यानी ताल है, दर्पण सा फैला है विशाल। और वो दर्पण की तरह जिस तरीके से शीशा होता है और शीशे में हम अपना स्वयं का मुख निहार पाते हैं, वैसे ही पहाड़ों के लिए ये शीशा है, ये ताल, और ये इसमें अपना मुख निहार रहे हैं क्योंकि पानी की, पानी में उनको अपनी परछाई दिखती है। आपने खुद नहीं देखा है कि ताल होता है बगल में, आसपास के सारे नज़ारे दिखते हैं, उसमें पहाड़ दिखता है, सारे पहाड़ जो भी उसके अगल बगल होते हैं। तो वो जिसके चरणों में पला ताल यानी पहाड़ों के चरणों में पलने होने वाला जो ताल, ताल जो है वो दर्पण की तरह फैला हुआ है, विशाल विशाल रूप में अपने दर्पण सा फैला हुआ है। गिरी का गौरव गाकर झरझर मद में नस नस उत्तेजित कर मोती की लड़ियों से सुंदर झरते हैं जाग भरे निर्झर। गिरी यानी कि पर्वत का जो गौरव है वो गाकर झरझर बताता है, मद में नस नस उत्तेजित करता है, नशे में उत्तेजित करता है, नस नस में हमारे उत्साह भर देता है, नस नस में उत्साह भर देता है। उत्तेजित मतलब उत्साह कर दे, उत्साहित कर देता है हमें। मोती की लड़ियों से सुंदर झरते हैं झाग भरे निर्झर। और मोती की लड़ियों की तरह आप देखेंगे ऊपर से तेजी से पानी झरने का बह रहा है तो नीचे बुलबुले उठते हैं और झाग सफ़ेद सफ़ेद सा दिखने लग जाता है। तो वही मोती की लड़ियों से सुंदर झरते हैं झाग भरे निर्झर, झरनों से, झरनों से वो झाग जो है वो मोती की लड़ियों से सुंदर सुंदर गिरते हुए दिखते हैं। तो गिरी का गौरव क्या है? गिरी का गौरव, पर्वत का जो गौरव है वो गाकर बताता है कौन? झरना, झर झर कर, यानी झर झर कर जब झरना बहता है तो वो पर्वत के गौरव को बढ़ाता है और नशे में जैसे सारी नसों नसों में उसका नशा जो है भर जाता है उसके उत्साह से, उसको देखकर जो मन में उत्साह आता है वो नस नस को उत्साह से भर देता है, नशे से भर देता है, वो उत्साहित हो कर देता है। तो मोती की लड़ियों से सुंदर, और मोती की जैसे लड़ियां बहती चली आ रही हों उस झरने से, उस निर्झर से झाग के साथ बहती हुई वो मोती की लड़ियां जैसे बहती चली आ रही हैं। गिरिवर के उर से उठ उठ कर उच्च आकांक्षाओं से तरवर हैं झांक रहे नीरव नभ पर अनिमेष अटल कुछ चिंता पर। गिरिवर के उर से, गिरिवर यानी पर्वत के उर से, उर यानी कि हृदय से उठ उठ कर, अब पर्वत के हृदय से उठ उठ कर यानी पर्वत का जो हृदय है उसको, उस पर उठ उठकर खड़े होकर उच्च आकांक्षाओं, उच्च आकांक्षाओं यानी कि बड़ी बड़ी इच्छाओं, आकांक्षा यानी इच्छा, बड़ी बड़ी इच्छाओं को ले को लेकर उच्च आकांक्षाओं से तरुवर, तरुवर यानी वृक्ष है, झांक रहे नीरव नभ पर। नीरव यानी कि शांत, नभ यानी बादल, आसमान। आपने देखा होगा कि पहाड़ है, पहाड़ों पे जो है पेड़ ऐसे खड़े खड़े जो पेड़ आप देखेंगे वो दिखते हैं हमें कई बार। तो ये यहीं पे कवि बता रहे हैं कि गिरिवर के उर से उठ उठकर, अब ये जो पेड़ है वो पर्वत के हृदय पर खड़े होकर उठकर अपनी बड़ी बड़ी उच्च आकांक्षाओं से ये जो तरुवर हैं वो झांक रहे हैं उस शांत आसमान में। अब ये जितने पेड़ हैं वो ऐसा लगता है आसमान को छू रहे हैं, वो शांत आसमान में झांक रहे हैं, देख रहे हैं आसमान को। अनिमेष यानी बिना पलक झपके, अटल बिना हिले, कुछ चिंता पर, परंतु कुछ चिंता में मालूम होते हैं। अब पहाड़ों पर ये जो वृक्ष हैं खड़े हैं, आसमान को छूते हुए से दिखाई देते हैं, इतने ऊंचे ऊंचे वो वृक्ष होते हैं, पेड़ होते हैं, तो ऐसा लगता है वो आसमान में झांक रहे हैं, उस शांत आसमान में झांक रहे हैं। कैसे? बिना पलकों को झपके, अटल बिना हिले, पर कुछ चिंता में दिख रहे हैं। उड़ गया अचानक लो भूधर, फड़का अपार पारद के पर। उड़ गया अचानक लो भूधर, फड़का अपार पारद के पर। अब यहाँ पर कवि बता रहे हैं कि अब बादल छा रहे हैं। अब बादल छाने से क्या हो जाता है? उड़ गया अचानक लो भूधर, भूधर यानी कि पर्वत। पर्वत ऐसा लगता है कि जैसे मानो अचानक से उड़ गया हो, गायब हो गया हो। फड़का अपार पारद के पर, और इस तरीके से बादलों के आ जाने से ऐसा लगता है कि सारे बादल, जो सारे पर्वत है वो गायब हो गए। आकाश में बादल छा जाने से ऐसा लग रहा है मानो आकाश जो है वो धरती पर टूट कर आ गिरा हो। आकाश पर आ, मानो जो आकाश है फड़का अपार, अपार यानी कि, अपार यानी कि असीमित, यानी भी बहुत बड़ा, विशाल। ये जो आसमान है वो ऐसा लगता है कि धरती पर आकर टूट गिरा, फड़का अपार पारद के पर। रवशेष रह गए हैं निर्झर, रवशेष केवल शोर, शेष का मतलब शेष रह जाना, बचा हुआ, और रव का मतलब शोर।
रह गए हैं निर्झर यानी झरना। अब क्योंकि पहाड़ जो हैं वो सब तो सामने दिख रहे थे, झरने दिख रहे थे, अब यहाँ पर बादल आ गए, इसकी वजह से सारे जो पहाड़ हैं वो ढक गए हैं। ऐसा लगता है वो पहाड़ उड़ गए और धरती पर अपार आसमान जो है आके गिर गया है। अब टूट रव शेष रह गए हैं निर्झर, अब सिर्फ निर्झरों यानी कि झरनों की आवाज मात्र रह गई है। है टूट पड़ा भू पर अंबर, भू पर यानी कि जमीन पर, धरती पर जो है ऐसा लगता है पूरा क्या पूरा अंबर ही आकर गिर पड़ा है। धस गए धरा में सभयशाल, और ऐसा लगता है कि धरा में, धरती में भय के साथ, सभय यानी कि भय के साथ, शाल के जितने भी वृक्ष हैं वो धरती में धस गए हों। यानी कि अब जितने भी वृक्ष हैं वो सारे जब बादल आ गए हैं सामने तो सब ढक जाते हैं, धुंध धुंध सी हो जाती है। तो ऐसा लगता है सारा पर्वत ढक गया है, सब पर्वत उड़ गए हैं और जितने भी शाल के वृक्ष हैं वो भी डर के मारे छुप गए हैं, जैसा लगता है कि धरा में वो धस गए हैं। उठ रहा धुआं जल गया ताल, और ऐसा धुंध उठ रहा है, उठ रहा धुआं, और ऐसा धुआं उठा है जैसे लग रहा है कि ताल जो है वो जल गया है। यूँ जलद यान में विचर विचर, यूँ जलद यान, जलद यानी कि बादल रूपी विमान, विमान यानी कि आप जानते ही हैं। तो यूँ ऐसा लगता है कि जलद रूपी विमान में विचर विचर कर, विचर विचर कर यानी कि घूम घूम कर, था इंद्र खेलता इंद्रजाल, और ऐसा लगता है कि जैसे इंद्र देवता जो हैं इस जलद विमान में, बादल रूपी विमान में घूम घूम कर इंद्र खेलता है इंद्रजाल, यानी कि अपनी जादूगरी दिखाता है। इंद्रजाल दिखाता है यानी जादूगरी दिखाता है। कौन? इंद्र, इंद्र भगवान। ऐसा लगता है इंद्र जो है वो खेलता है इंद्रजाल, और इस तरीके से धुंध फैलाकर चारों तरफ ऐसा लगता है इंद्र जो है वो इंद्रजाल अपना बिछा रहा है, यानी अपनी जादूगरी दिखा रहा है। आसमान में इतने बादल आ जाने से, धुंध हो जाने से सारे जो पहाड़ हैं वो छुप जा रहे हैं, और जो शाल के जितने भी वृक्ष हैं, पेड़ हैं, वो सब धरा में धंस गए हैं, ऐसा लग रहा है। ताल जैसे लग रहा है जल गया हो, अब ताल दिख ही नहीं रहा है। और ऐसा लगता है कि बादल रूपी विमान जो है उसमें घूम घूम कर इंद्र जो है अपना अपना इंद्र रूपी जाल बिछा रहा हो, यानी अपनी जादूगरी दिखा रहा हो इस वातावरण में। तो एक बार फिर से दोहरा लेते हैं इसको।
उड़ गया अचानक लो भूधर, ऐसा लगता है कि सारा भूधर यानी कि पर्वत जो है वो उड़ गए हों अचानक से। क्यों? क्योंकि ऐसा लगता है कि यहाँ पर अपार बादल, बादल जो है वो अपने पर फैलाकर आ गया हो। अपार पारद यानी कि अपार जो यहाँ पर वारिद हैं वो बादल जो है वो अपने पर फैलाता हुआ इस पूरे आ, पूरे आस, आसमान में और इस पूरे जो प्राकृतिक परिवेश है इसमें अपार रूप में, असीमित रूप में फैल गया हो और इस वजह से जो भूधर है वो उड़, ऐसा लगता है उड़ गया हो, अचानक से गायब हो गया हो। आपने देखा ही है कि बादल छा जाते हैं जब चारों तरफ तो सब कुछ गायब हो जाता है, सिर्फ धुंध दिखती है। तो वही यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि उड़ गया है अचानक लो भूधर, पर्वत जो है उड़ गया है अचानक से, और क्योंकि वारिद के पर जो है यहाँ पर आ गए हैं और उसकी वजह से यहाँ पर सभी पर्वत गायब हो गए हैं। रवशेष रह गए हैं निर्झर और सिर्फ शोर शेष रह गया है निर्झर का यानी झरने का, है टूट पड़ा भू पर अंबर। और इस तरीके से भू पर यानी कि जमीन पर अंबर, अंबर यानी कि आसमान टूट पड़ा हो। धस गए हैं धरा में सभय शाल, और इस तरीके से लग रहा है कि धरती में सभय यानी भय के सा, साथ ही ये शाल के जितने भी वृक्ष हैं वो धस गए हों। उठ रहा धुआं जल गया ताल, और धुआं उठ रहा है ऐसा लग रहा है सब ताल में आग लग गई हो और ताल जल गया हो, क्योंकि ताल पर भी धुंध घूम रही है तो वो धुंध जो है धुएं की तरह लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि उसमें आग लग गई हो और ताल पूरा का पूरा जल गया हो। और यूं जलद यान में विचर विचर, और इस तरीके से जलद रूपी यानी बादल रूपी विमान में घूम घूम कर इंद्र जो है अपना इंद्रजाल फैला रहे हैं, अपना जादू दिखा रहे हैं। तो इस तरीके से आपको I hope कि कविता यहाँ पे।